कि झारखंड एक ऐसा प्रदेश है जहां युवाओं के लिए अपार संभावनाएं हैं। झारखंड के युवाओं में हम बल्कि इन बातों में न उलझा करके आरक्षण में, स्थानीय नीति में हम रोजगार सृजन पर अगर बात करें, क्योंकि ये एक दिन में ये नहीं हो सकती है, इस पर एक नीति बनानी होगी और वो नीति बना करके अब नियोजन नीति भी आपको ऐसी बनानी होगी जो कानून सम्मत हो, स्वरोजगार की भावना डेवलप किया जाए। क्योंकि हम अपने अगर कंट्री की ही बात करें तो कई स्टेट हमसे बहुत आगे निकल चुके हैं स्टार्टअप कंपनियों में। हम हमेशा नौकरी करने की बात सोचते हैं, नौकरी देने वाला बनने के लिए हम नहीं सोचते हैं। तो मेरा तो मानना है कि वो पाँच साल जो भी एक जनप्रतिनिधि को मिला है उसको वो भरपूर यूज करें और युवाओं को रोजगार चाहिए, युवाओं को रोजगार देने की पहल में कारगर काम करें।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। आज फिर से हम एक बार पूर्व डीआईजी राजीव रंजन सिंह के साथ हैं और ये बिरसा युवा मंच के संस्थापक भी हैं। एक सामाजिक संस्था इन्होंने बनाया है झारखंड के अंदर युवाओं को दिशा देने के लिए। ये किस तरीके से एक पॉजिटिव सकारात्मक झारखंड के लिए काम किया जाए, जो एनर्जी है वो निगेटिव नकारात्मकता की तरफ नहीं। लेकिन झारखंड का जो वर्तमान परिस्थिति है, पहले भी हमने बातचीत किया था, अपने ही मुद्दों से घिर गया है एक बार फिर से। स्थानीय नीति बत्तीस का हो, नियोजन नीति हो, आरक्षण की मांग हो, या कई ऐसे विवाद हो गए हैं जिसमें सिर्फ टकराव है, समाधान नहीं दिख रहा है और तमाम लोग उस सब मुद्दों को लेकर दो फाड़ में दिख रहे हैं, एक सपोर्ट और एक विरोध। लेकिन इसमें नुकसान सिर्फ झारखंड का हो रहा है। हम बात करेंगे, सकारात्मक बातचीत करेंगे कि आखिर इस समस्याओं का समाधान क्या होना चाहिए, आखिर झारखंड की जो जो युवा है, जो आबादी है, वो क्या चाहती है। क्या इस उम्मीद के साथ झारखंड का निर्माण हुआ था? आज 22 साल हो गए हैं और इन 22 साल के दौरान आपने देखा कि 11 के आसपास में मुख्यमंत्री झारखंड ने देख लिया है, लेकिन राजनीतिक अस्थिरता ही केवल रहा। तो वर्तमान परिस्थिति पर फिर से एक बार बातचीत करेंगे। कई बातें हमारी पूर्व में आपसे हुई थी। झारखंड को क्या ज़रूरत है? संवेदनशील मुद्दों को केवल उठाकर भड़काने की ज़रूरत है या कोई समाधान करने की बात है या कोई पॉजिटिव किस कहाँ मतलब इससे झारखंड किधर जाएगा?
शशि जी, मैं पहले भी अपने विचार बहुत खुल करके इन मुद्दों पर रख चुका हूँ। मैं आज फिर बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि झारखंड एक ऐसा प्रदेश है जहां युवाओं के लिए अपार संभावनाएं हैं। आप जैसा जानते हैं कि झारखंड की 50 परसेंट आबादी 25 वर्ष से कम उम्र वालों की है। कल ही हम लोग सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाए हैं। हमें युवाओं को क्या देना है, क्योंकि कोई भी राजनेता ये अपने प्रदेश के युवाओं का आइडियल होता है, आइडल है वो। युवा उनको फॉलो करते हैं, युवा उनसे अपने भविष्य की रणनीति तय करने के लिए उनका अनुकरण करते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि हमारे जो प्रदेश के अग्रणी श्रेणी के जो भी नेता हैं, चाहे हमारे मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री हों या हमारे मंत्रीगण हों या विपक्ष के जो भी पूर्व के मुख्यमंत्री हों, इन्हें झारखंड के युवाओं को एक उचित दिशा देने की ज़रूरत है। झारखंड के युवाओं में हम बल्कि इन बातों में न उलझा करके आरक्षण में, स्थानीय नीति में हम रोजगार सृजन पर अगर बात करें, सभी नेता मिल करके कि झारखंड के युवाओं को कैसे हम पलायन से रोकें, झारखंड के युवाओं को झारखंड में रोजगार देने की कैसे व्यवस्था करें। क्योंकि आपको पता है कि झारखंड का युवा, चाहे वो गरीब का युवा हो, एकदम निम्न स्तरीय परिवार का हो, जो गरीबी रेखा के नीचे वाले लोग हैं, या मिडिल क्लास के फैमिली का बच्चा हो, ये दोनों ही क्लास के बच्चों को हम लोग झारखंड में रिटेन नहीं कर पा रहे हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि झारखंड में हम इनको कैसे रिटेन करें, इस पर मंथन हो, क्योंकि ये एक दिन में ये नहीं हो सकती है। इस पर एक नीति बनानी होगी और वो नीति बना करके अब नियोजन नीति भी आपको ऐसी बनानी होगी जो कानून सम्मत हो और जो कोर्ट में भी खरा उतरे और आपके जो भी रेजिडेंट हैं उनको सबको एक्सेप्टेबल हो। ये बहुत ज़रूरी है और स्थानीय को रोज़गार मिलना चाहिए, इसमें कतई खराबी नहीं है। जो झारखंड के हैं उनको रोज़गार मिलना चाहिए, ज़रूर मिलना चाहिए। तो मैं बिरसा युवा मंच का भी गठन इसी उद्देश्य से किया हूँ कि कैसे यहाँ के युवाओं में रोज़गार सृजन की भावना डेवलप किया जाए, स्वरोजगार की भावना डेवलप किया जाए। क्योंकि हम अपने अगर कंट्री की ही बात करें तो कई स्टेट हमसे बहुत आगे निकल चुके हैं स्टार्टअप कंपनियों में, लेकिन अफसोस है कि हमारे यहाँ स्टार्टअप कंपनी के बारे में अभी कोई युवा सोच ही नहीं पा रहा है, वो सोच इतना डेवलप नहीं कर पा रहा है। हम हमेशा नौकरी करने की बात सोचते हैं, नौकरी देने वाला बनने के लिए हम नहीं सोचते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस पर मंथन किया जाए और सभी नेता इस पर मिल करके समाज को बांटने की कार्रवाई न करके जोड़ने की कार्रवाई करें। और अगर एक बार आपका झारखंड विकसित होगा तो यहाँ रहने वाले सारे लोग विकसित होंगे, सारे युवा आगे बढ़ेंगे।
सर, आज झारखंड के युवाओं को क्या आरक्षण की जरूरत है या नौकरी की? आज उसे स्थानीय और नियोजन के नाम पर, भाषा के नाम पर लड़ाने की जरूरत है। आखिर चाहिए क्या? अंततः क्या चाहिए? रोजगार ही चाहिए। आप इस बात से सहमत होंगे, लेकिन हम कर क्या रहे हैं? इन मुद्दों के छेड़ कर कर क्या रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल आप सही बोले कि लोगों को नौकरी चाहिए, रोजगार चाहिए युवाओं को।
अब आप उलझा के रखेंगे तो रोजगार किसी को मिलेगा नहीं। हर एक जो चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं उनके पास पाँच साल है अपने कार्यों को दिखाने के लिए। पाँच साल के बाद फिर कोई दूसरे आ जाएंगे, या आप ही अगर आएंगे तो आपको कहने के लिए नहीं रहेगा कि हम विगत पाँच सालों में क्या किए। तो मेरा तो मानना है कि वो पाँच साल जो भी एक जनप्रतिनिधि को मिला है उसको वो भरपूर यूज करें और युवाओं को रोजगार चाहिए, युवाओं को रोजगार देने की पहल में कारगर काम करें।
तो बात हकीकत यही है कि वो आदिवासी ट्राइबल युवा हो या मूलवासी अपने आप को कहने वाला युवा हो या कोई और भी झारखंडवासी हो, उसे अगर आप इन तमाम जितने भी मुद्दे आज चल रहे हैं, वो नियोजन नीति के नाम पर हो, स्थानीय नीति के नाम हो या आरक्षण की बात हो, सबके अगर आप जाएंगे तो उद्देश्य सिर्फ यही है, रोजगार। अगर आप रोजगार दे देंगे तो फिर इन तमाम मुद्दों का कोई औचित्य ही नहीं रहेगा। और कहीं ना कहीं इस बात को जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं, जो हमारा नेतृत्व करता है, वो समझता है। इसलिए रोजगार देने के नाम पर सिर्फ इन्हीं चीज़ों पर क्यों ना इन्हें घेर कर रखा जाए, सच्चाई यही है। और इसीलिए आप देखेंगे कि आज झारखंड इन संवेदनशील मुद्दों को लेकर सिर्फ टकराव के स्थिति में दिख रहा, एक दूसरे के विरोध की स्थिति में दिख रहा, ना सग्रम समग्र नीति है। इसलिए आज 22 साल बाद ना आपके पास स्थानीय नीति है, ना आपके पास नियोजन नीति है, ना ही आपके पास आगे क्या होगा उसको लेकर है। आप सिर्फ भावनात्मक बातें कर रहे हैं और लोगों को लड़ा रहे हैं। सच्चाई यही है। ये बात युवाओं को समझना होगा कि आखिर किस बात को और किस को लेकर विरोध कर रहे हो। अपने सहयोगी शेष राममूर्ति के साथ मैं शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखंड।